नमस्कार धर्मगंगा में आपका स्वागत है हिंदु धर्म में नदियों को अतियंत पवित्र, पूजनिये और मास्वरू माना गया है इन्ही नदियों में से एक है यमुना यमुना मैया को ना सिर्फ माता की रूप में पूजा जाता है बलकि श्रीकिष्ण की पट्रानी के रूप में भी जाना जाता है ब्रजमंडल को छोड़कर बहती हुई यमुना नदि का बहुत महतों माना गया है मथुरा व्रिंदवन में यमुना पूजन का महत्व ठीक वैसा ही है जैसे की काशी में गंगा पूजन का यही कारण है कि यमुना नदि के तट पर बैठ कर पूजा करने यमुना इसनान करने और किसी भी अनुस्ठान को करने का विशेश फल प्राप्त होता है बताया जाता है कि ब्रजमें सालों से यमुना मैया को दूद और बताशे चढ़ाने की परंपरा चली आ रही है मानिता है कि यमुना में दूद और बताशे चढ़ाने से बहुत लाब होता है तो चली आपको बताते हैं यमुना के पवित्र जल में कच्चा दूद और बताशे चढ़ाने से क्या लाब होते हैं धार्मिक मानेताओं के अनुसार ऐसा माना जाता है कि यमुना जी में कच्चे दूद और बताशे चड़ाने से घर में सौभागे जागता है और सकारात्मकता आती है। यम की बहन होने के कारण यमुना जी में दूद और बताशे चढ़ाने से आकाल निधन का योग और यमराच का भै भी दूर हो जाता है। यमना जी में दूद और बताशे चढ़ाने से पाप ग्रहों का दुश्प्रभाव निश्फल हो जाता है और ग्रह दोश भी शांत हो जाते हैं। इसके अलावा ये भी मान्यता है कि यमना जी में दूद और बताशे चढ़ाने से श्रीकृष्ण और राधक की गोलोक धाम में व्यक्ति का निवास प्राप्त होता है। तो इस वज़े से यमना नदी में चढ़ाये जाते हैं दूद और बताशे। उमीद करती हों आपको जानकारी पसंद आई होगी। फिलाल अमारे इस वीडियो में इतना ही। वीडियो को लाइक शेक। और साथ ही हमारे चैनल धर्मगंगा को सब्सक्राइब करना ना भूले।